Hello everyone, मैं हूँ किरिंशापुरी और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का सापता ही क्राशीफल ये 11th April से लेकर 17th April तक की आपकी Tarot Ratings है, Tarot Predictions है और अभी currently मैं out of country हूँ, मैं Canada में हूँ तो अगर आप personal session book कराना चाहते हैं या फिर किसी भी reason की वज़े से मुझे contact करना चाहते हैं तो आप अगर WhatsApp message या फिर WhatsApp call करेंगे तो बहतर रहेगा क्योंकि normal call हो सकता है, miss हो जाए और दिखिए जवाब देने में थोड़ा सा delay हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फरक है लेकिन अगर आप again मैं कहूंगी WhatsApp call या फिर WhatsApp message मुझे करेंगे तो definitely आपको जवाब मिलेगा और इसी के साथ साथ अगर आप daily tarot reading में interested हैं तो आप मेरा इंस्टा पीच भी visit कर सकते हैं जिसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा और दूसरी बात इस reading को आप किसी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशिया होती हैं उसके according भी आप इस reading को देख सकते हैं और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूंगी कि जिस sign को आप अभी तक follow करते आ रहे हैं या फिर जिस sign के हिसाब से आप अभी तक अपनी readings को देखते आ रहे हैं सुनते आ रहे हैं आप उसी sign के हिसाब से इस reading को देखें तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का सापता ही ग्राशी फल तो चलिए इस copy उस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है क्या energies हैं तो professional friend के लिए आप लोगों के लिए cards है 9 of swords and great power और देखे 9 of swords का card किसी चीज को लेकर एक फिक्र करने की बात करता है एक चिंता करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही in general या फिर specifically इस week आपके professional friend में रहता हुआ देख रहा है और देखें सबसे पहली बात इस चीज को सुन के आपने परेशान नहीं होना है क्योंकि weekly reading में बहुत बड़े मसले नहीं होते है और दूसरी बात देखें nine of swords जिस भी चिंता फिक्र की बात करता है उसके लिए सब के लिए different reasons हो सकते हैं लेकिन main reason negative thought process या फिर overthinking है देखें overthinking और happiness तो तलवारे हैं जो एक मयान में रहे ही नहीं सकती अगर आप खुश हैं तो आप you know कभी भी pause करके अपनी checking करें आप overthinking नहीं कर रहे होंगे या फिर आप ज़ादा चीज़ों को लेकर नहीं सोच रहे होंगे और जब आप overthinking करते हैं तो आप खुश नहीं रह पाते हैं तो देखें इसी चीज़ को थोड़ा सा check करके correct करने की ज़रत है और नीचे देखे great power का card कहीं will power determination की बात करता है और ऐसी भी energies में रहने की ज़रत है देखे कैसे होता है ना जब हम बच्चे थे या फिर आप currently भी बच्चों को देख लें पूरे साल पढ़ाई करते हैं फिर भी स्कूल वाले exams लेते हैं तो भाई अगर पूरे साल पढ़ाई करी है स्कूल भी attend किया है तो exams की क्या ज़रत है लेकिन वो exams इसलिए लेते हैं क्योंकि वो जानना चाहते हैं कि पढ़ाई करने के बावजूत आपको आता कितना है ऐसे ही जिन्दगी भी हमारे इमतिहान लेती है जिन्दगी भी हमारा test लेती है लेकिन अगर हमने अपना effort 100% दिया है हमारी नियत, हमारी intentions हमेशा से साफ रही है तो देखिए beyond the point हमें डरने की ज़रत नहीं है जैसे कि again देखिए test में वो ही बच्चे डरते हैं जिन्नोंने पढ़ाई नहीं करी होती जिन्नोंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी होती है वो बड़े मज़े से exam देने जाते हैं तो यहाँ पे भी मैं आपको यही कहूंगी कि किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप परिशान हो रहे हैं तो सबसे पहली बात आपने pause करके अपनी checking करनी है कि वाकई में कोई issue कोई मसला है यहाँ फिर आप overthinking कर रहे हैं और इसी वज़े से आप कहीं इस परिशानी को create कर रहे हैं और देखिए अगर ऐसा है तो आपकी परिशानी अपने आप ही गायब हो जाएगी और अगर वाकई में एक परिशानी आप महसूस कर रहे हैं तो देखिए आप अपना effort करें आप जो भी कर सकते हैं उसी चीज़ को अपनी life से दूर करने के लिए उस पर आप काम करें और beyond the point देखिए आप सोचे ना आप खुद पे faith करें आप universe पे faith करें और देखिए अपनी नियत अपनी you know intentions को और जादा आप clear कर लें क्योंकि देखिए अगर फिर से मैं कहूंगी आपकी intention ठीक है और आप hard work कर रहे हैं तो कोई दुनिया की चीज़ आपके goal आपके मकसद को आपको achieve करने से नहीं रोक सकती और अगर you know आप अपना 100% नहीं दे रहे हैं या फिर आपकी intentions clear नहीं हैं तो ऐसा possible है और अगर ऐसा आप आएं तो इस चीज़ को check करके correct करें बजाई इसके की आप tension करें या फिर आप फिक्र करें and personal front के लिए आप लोगों के लिए cards है the devil and revolution और दिखें ये cards कहते हैं कि this week sudden changes या तो आ रहे हैं या फिर आप लाना चाह रहे हैं यानि कि किसी चीज़ की आपने उमीद नहीं करी थी किसी चीज़ को आपने expect नहीं करा था या तो वो हो रही है या फिर यूनो ऐसा आप भी unknowingly, unintentionally कर रहे हैं और कहीं इसी वज़े से यहाँ पर devil का card कहता है कि एक stress, एक tension भी आप महसूस कर रहे हैं जो भी आप अपनी life के लिए चाहा रहे हैं, कहीं उसी से ही related, बहुत एक obsessive बहुत एक possessive सी energies हो सकती है और देखिये, फिर से मैं कहूँगी कि थोड़ा थोड़ा यहाँ पर सब के लिए differ करेगा, कुछ लोगों के लिए relationship से related, एक obsessive सी energies हो सकती है कुछ लोगों के लिए कोई materialistic चीज हो सकती है पैसा हो सकता है, घर हो सकता है गाड़ी हो सकती है, जुलरी हो सकती है फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज हो सकती है जिसके लिए बहुत, you know एक desires आप महसूस कर रहे हैं जिसके लिए बहुत एक चाहत आप महसूस कर रहे हैं और कहीं साथ ही साथ एक obsessive एक possessive से भी energies आप महसूस कर रहे हैं और देखे, यहाँ पे भी Scorpios में आपको यही कहूँगी कि जो भी आप पाना चाहते हैं उसके लिए आप अपना पूरा effort दें जो भी आप कर सकते हैं उसको करें, जो नहीं कर सकते हैं उसको let go करें universe पे faith रखें surrender mode में रहें और outcome से आप बहुत जादा attach ना हों, क्योंकि देखे जब भी भी हम outcome से attach होते हैं तब भी हम परिशान होते हैं तो फिर से देखे अपना best दे, universe पे faith रखें definitely जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगा और 0.1% अगर नहीं मिलता है तो उसमें भी बहुत बड़ी आपकी कोई भलाई है इस चीज पे faith रखते हुए ही आप चीजों को deal करें and guidance से आप लोगों के लिए void of course moon का card है और यह card कहता है nothing will come out of this situation तो देखें बहुत ही clear message है कि जो भी इस week अच्छा या बुरा आपकी life में हो रहा है उसमें से कुछ concrete नहीं निकलने वाला है और देखें आपके लिए आपे दोनों ही negative cards हैं और यह cards बहुत ही clearly कह रहे हैं कि आप फिक्र कर रहे हैं एक negative frame of mind में हैं एक negative energy है तो देखें बहुत ही clearly again guidance का card कह रहा है कि जिस भी चीज को लेकर आप फिक्र कर रहे हैं उसमें से कुछ भी नहीं निकलने वाला है तो आपको मैं फिर से कहूंगी कि इस फिक्र को आप ज़रूर लेट गो करें and astrology से आप लुगों के लिए Gemini sign का card है और इसके हिसाब से all shades of green आप लुगों के लिए इस week lucky रह सकते हैं and significant day आप लुगों के लिए होगा Wednesday तो यह था Scorpio's आप लुगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल और नीचे मुझे comment section पे जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए